हेलो बच्चों, आज के इस वीडियो में हम देखेंगे हीट और टेम्परेचर अर्थात ऊष्मा और तापमान। दैनिक जीवन में गर्मी खूब ही महत्वपूर्ण है, ऊष्मा खूब ही महत्वपूर्ण है। खाना पकाने से लेकर गर्म पानी तक, फ्रिज से लेकर और दिन के तापमान तक, हर जगह हमें ऊष्मा और तापमान दिखता है। कभी कोई पदार्थ ठंडा होता है और कभी कोई पदार्थ गर्म होता है। जब कोई गर्म पदार्थ खुले में रखा जाता है तो वो अपनी गर्मी अर्थात ऊष्मा को त्याग देता है, अर्थात वो ठंडा होने लगता है। और जब कभी कोई ठंडी वस्तु या ठंडा पदार्थ खुले में रखा जाता है तब वो अपना, अपनी ठंडक छोड़ देता है, वो गर्म होने लगता है। तो इस तरह से कि गर्म पदार्थ वातावरण में ऊष्मा घुमाता है और ठंडा पदार्थ वातावरण में से ऊष्मा लेता है। ऊष्मा का संचारण। ऊष्मा का संचारण इस प्रकार से होता है कि यदि कोई गर्म वस्तु होती है, गर्म पदार्थ होता है, वो गर्म पदार्थ से ऊष्मा कम गर्म पदार्थ की ओर बहती है। जहाँ पर लाल जो यहाँ दर्शाया गया है वो है गर्म पदार्थ और जो ब्लू दर्शाया गया है वो है ठंडा पदार्थ। तो ऊष्मा होती है, जो हीट होती है, वो गर्म पदार्थ से ठंडी पदार्थ। जब दो अलग-अलग पदार्थ के अलग-अलग तापमान होते हैं, वो एक दूसरे के संपर्क में होते हैं। मान लो कि ये दो पदार्थ हैं और ये दूसरा पदार्थ है, ये एक दूसरे के संपर्क में जब होते हैं तब ऊष्मा ज़्यादा गर्म पदार्थ से कम गर्म पदार्थ की ओर बहने लगती है। ये प्रोसेस तब तक चलती है जब तक ये दोनों पदार्थ एक समान तापमान पर आके ना रुक जाए। तो इस प्रक्रिया, ये प्रक्रिया तब तक जारी रहेगी जब तक वस्तुएं समान तापमान पर तक ना पहुंच जाए। इसे थर्मल संतुलन अर्थात थर्मल इक्विलिब्रियम कहते हैं। अब तापमान क्या होता है? तापमान किसी भी पदार्थ का गर्म या ठंडक की मात्रा होता है, अर्थात કોઈ પણ પદાર્થની ઠંડાપણા કે ગરમપણાની માત્રાને તાપમાન કહીએ છીએ। अब तापमान को कैसे मापते हैं? तापमान को मापने के लिए इस्तेमाल किया जाता है थर्मोमीटर का।
और थर्मोमीटर में, थर्मोमीटर ऐसा कुछ दिखता है। थर्मोमीटर दो प्रकार के होते हैं, एक क्लिनिकल थर्मोमीटर और दूसरा नॉर्मल थर्मोमीटर। इन दोनों की जो तापमान मापने की शक्ति है वो सब अलग-अलग होती है। और थर्मोमीटर या तापमान का एकम होता है सेल्सियस और फ़ारेनहाइट। एक तो होता है सेल्सियस, दूसरा होता है डिग्री फ़ारेनहाइट और एक और तीसरा होता है जिसको हम केल्विन बोलते हैं। तो ये तीन एकम इस्तेमाल किए जाते हैं। सेल्सियस से फ़ारेनहाइट में जाने के लिए इसका सूत्र ये यहाँ बताया जा रहा है। एक तंदुरुस्त आदमी के बॉडी का टेम्परेचर अर्थात एक तंदुरुस्त इंसान के शरीर का तापमान अप्रॉक्सीमेटली 37 डिग्रीज होता है, 37 डिग्रीज सेल्सियस होता है। यदि आपको कोई यही तापमान आपको पूछता है कि फ़ारेनहाइट में क्या होता है, एक तंदुरुस्त शरीर का तापमान फ़ारेनहाइट में बताइए, तो आप इस सूत्र का इस्तेमाल करके आप सेंटीग्रेड से फ़ारेनहाइट में कन्वर्ट कर सकते हैं। तो जैसे कि हमने जाना कि थर्मोमीटर दो प्रकार के होते हैं और उनकी अलग-अलग तापमान मापने की शक्तियाँ होती हैं। जो क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है वो ज़्यादातर अपने डॉक्टर्स के वहाँ यूज़ होता है, क्लिनिक में यूज़ होता है, अस्पताल में यूज़ होता है, क्योंकि इसकी जो तापमान मापने की शक्ति होती है वो हमारे जो रेगुलर थर्मोमीटर होता है उससे कम होती है। रेगुलर थर्मोमीटर हमारा ज़ीरो डिग्री से लेकर सौ डिग्री के ऊपर तापमान माप सकता है, परंतु जो हमारा क्लिनिकल थर्मोमीटर होता है वो ज़ीरो डिग्री से लेकर ज़्यादा से ज़्यादा पचास डिग्री तक माप सकता है सेंटीग्रेड। यदि हमने इसको हमारी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल किया ताकि यदि हमें पानी का तापमान मापना है तो ये थर्मोमीटर बिगड़ जाएगा। ये थर्मोमीटर हमें सिर्फ हमारे शरीर के तापमान को मापने देता है। और ये जो दूसरा थर्मोमीटर है, जो रेगुलर थर्मोमीटर है, वो हम कहीं पर भी यूज़ कर सकते हैं, परंतु हम इसका इसका इस्तेमाल हमारे शरीर का तापमान मापने के लिए नहीं कर सकते। अब हमने देखा होगा कि जो बर्फ़ होता है, जो बर्फ़ का गोला होता है, उसको हम यदि बाहर रखते हैं तो वो पिघलने लगता है। और कभी पानी को गैस पर चढ़ाया होता है तो थोड़े समय बाद उसमें बुलबुले आने लगते हैं। वो क्यों होता है? इसका कारण होता है मेल्टिंग पॉइंट और बॉइलिंग पॉइंट, अर्थात गलन बिंदु और उत्कलन बिंदु।
So what is a melting point? Constant temperature at which solid substance is converted into liquid form is called melting point of that substance. તો જે નિયમિત તાપમાને ઘન પદાર્થનું ઘનમાંથી પ્રવાહી સ્વરૂપમાં રૂપાંતર થાય છે તે અચળ તાપમાનને પદાર્થનું ગલન બિંદુ કહીએ છીએ. तो ये एक ऐसा तापमान होता है जहाँ पर जो घन पदार्थ होता है अर्थात जो सॉलिड सब्सटेंस होता है वो अपने सॉलिड स्ट्रक्चर को छोड़कर वो लिक्विड अर्थात प्रवाही में बदलता है, और वो तापमान जब सतत रहता है, जब वो कांस्टेंट रहता है, उस तापमान को कहते हैं हम गलन बिंदु। और उत्कलन बिंदु होता है कि the constant temperature at which liquid is converted into vapour is called boiling point of that substance. તો જે નિયમિત તાપમાને પ્રવાહી પદાર્થનું પ્રવાહીમાંથી વાયુમાં સ્વ-, સ્વરૂપમાં રૂપાંતર થાય છે તે અચળ તાપમાનને આપણે પદાર્થનું ઉત્કલન બિંદુ કહીએ છીએ. तो उत्कलन बिंदु जो वो होता है कि जब कोई प्रवाही पदार्थ होता है तो प्रवाही पदार्थ में से वो वायु में जब रूपांतरित होता है तो तब जो तापमान होता है, जो सतत तापमान होता है, उसको हम बोलते हैं उत्कलन बिंदु अर्थात बॉइलिंग पॉइंट। तो यदि कोई पानी उबल रहा होता है तो जब बुलबुले बनने लगते हैं तब हम उसको बोलते हैं वो उसका बॉइलिंग पॉइंट है, वो उसका उत्कलन बिंदु है। और उत्कलन बिंदु पानी का होता है 100 डिग्री सेल्सियस और गलन बिंदु पानी का होता है 0 डिग्री सेल्सियस। जब पानी प्योर होता है अर्थात इसमें कोई भी प्रकार की मिलावट नहीं होती, तब ये दोनों इसके गलन बिंदु और उत्कलन बिंदु होते हैं। अब हमने देखा होगा कि जब पानी उबलता है तब ऊपर भाप बनने लगती है, तब वो वायु बनने लगती है ऊपर। वो वायु अर्थात इवेपोरेशन या बाष्पीभवन और उत्कलन में क्या अंतर होता है? तो ગુજરાતી में देखें તો બાષ્પીભવન અને ઉત્કલન વચ્ચે તપાવ-, તફાવત. બાષ્પીભવન પ્રવાહીની સપાટી પર થતી બાષ્પથી થાય છે, જ્યારે ઉત્કલન સમગ્ર પ્રવાહની અંદર થતી બાષ્પથી થાય છે. બાષ્પીભવન દરેક તાપમાને થાય છે, જ્યારે ઉત્કલન ચોક્કસ તાપમાને અર્થાત ઉત્કલન બિંદુ પર થાય છે. Evaporation takes place due to vapor formed on the surface of the liquid, और boiling takes place due to vapour throughout the liquid inside it. Vaporization अर्थात evaporation occurs at any temperature. Boiling occurs at specific temperature. तो जो बाष्पीभवन या इवेपोरेशन होता है वो कोई भी तापमान पर या किसी भी तापमान पर हो सकता है, परंतु उत्कलन अर्थात बॉइलिंग वो एक निश्चित तापमान पर होता है। उस तापमान को हम क्या कहते हैं? उत्कलन बिंदु कहते हैं। और जो इवेपोरेशन होता है वो सतह पर से होती है, जो हमारा लिक्विड जो प्रवाही होता है उसकी सतह से होता है। परंतु जो बॉइलिंग अर्थात उत्कलन होता है वो पूरे समग्र प-, प्रवाही के अंदर से होता है। यदि इसको दूसरे वर्ड्स में बोलने जाए, दूसरे शब्दों में बताए, तो evapora-, evaporation is a surface phenomena. Surface अर्थात उसकी सतह पर होता है, और बॉइलिंग होता है बल्क फेनोमिना, अर्थात वो उसके प्रवाही के पूरे अंदर से। यदि ये जो पानी भरा है हमने यहाँ पर, तो जो इवेपोरेशन अर्थात बाष्पीभवन होता है वो उसके सिर्फ सतह पर से होता है, और बॉइलिंग जो होता है अर्थात उत्कलन होता है वो उसके समग्र प्रवाही में से अर्थात समग्र शरीर में से होता है। ये रहे कुछ सवाल। इन सवालों के जवाब आप कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और आपको ये वीडियो समझ में आया हो तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। यदि आपको किसी भी प्रकार का डाउट है तो हमें निश्चित तौर से कमेंट सेक्शन पर आपका डाउट डाल दीजिएगा। धन्यवाद बच्चों।